अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जो लोग ऑनलाइन हैं उनको आवाज़ आ रही है मेरी?
जी वालेकुम अस्सलाम आ रही है।
ये प्रवीण भी ऑनलाइन इनको आवाज़ पहुंच रहा है हमारा? आलिया सिराज प्रवीण को।
अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह आवाज़ आ रही है क्लियर।
अच्छा अच्छा। आप आप लोग मदारिस से फारिग हैं या कॉलेज से फारिग हैं? क्योंकि दोनों के पढ़ाने का पैटर्न अलग होता है।
मैं हाउस वाइफ हूँ।
अच्छा तो आपका क्वालिफिकेशन क्या है?
प्लस टू किया है मैंने।
अब बस ठीक है काफ़ी है। और आपने सिराज परवीन क्या किया हुआ है?
Plus plus two.
हाँ कोई दिक्कत नहीं है। बस मौका इतना आता है। फ्रैक्शनल मैथमेटिक्स पढ़ा होगा आप लोगों ने आई थिंक
हाँ जी।
हाँ बस ठीक है इंशाल्लाह कवर्ड हो जाएगा। स्टार्टिंग से शुरू करते हैं क्योंकि लास्ट लेक्चर शुरू किया था पिछले हफ्ते तो आप लोग मौजूद नहीं थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। देखिए तक़सीम मीरास का जो डिस्कशन है वो कुरान करीम में सूरा निसा की आयत नंबर 11, 12 और 176 इन तीनों ही आयत करीमा के अंदर ये डिस्कशन किया गया है कि किसको कितना हिस्सा मिलेगा। लेकिन बेटर वे इज़ दैट कि अगर हम जो है आयत नंबर सात से और आयत नंबर चौदह तक और 176 का ट्रांसलेशन अगर हम पढ़ लेंगे, किसी भी मकतब फ़िक्र से आप पढ़ लें, चाहे आप अहले हदीस हज़रात के कुरान करीम से पढ़ लें या बरेलवी हज़रात के पढ़ लें या इस्लामी जमात से पढ़ लें, तो इसमें कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। ये एक ऐसा पहलू है क्योंकि एवरीथिंग इज़ क्लियर, सब कुछ क्लियर है ट्रांसलेशन के बेस के ऊपर ही। तो आई थिंक ये सारा जो सूरा निसा की आयत का तर्जुमा आपकी निगाहों से गुजरा होगा। तो ये जो आपके पास आयत नंबर सेवन है, आयत नंबर एट है, आयत नंबर नाइन, टेन, और यहाँ से जो शुरू है यूसी कुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, यहाँ से शेयर्स के बारे में डिस्कशन किया गया है, किसके कितने शेयर मौजूद हैं, किसके कितने शेयर मौजूद नहीं हैं। तो यहाँ पर मैं ब्रीफली आपको डिस्कशन करता चलूँ कि जो आयत करीमा है, आयत नंबर जो यूसीकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन में, ये आयत नंबर ग्यारह में जो डिस्कशन किया गया है वो डिस्कशन किया गया है। कॉपी पे चाहें तो नोट करते रहें, नहीं तो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है। क्लास के बाद मैं आपका एक ग्रुप बना दूंगा, अगर आप कंटिन्यू क्लास में रहेंगे, और इंशाल्लाह ये आ, ग्रुप में हर हफ्ते भेज दिया जाएगा। तो जो फोर अलेवन यानी सूरा निसा आयत नंबर ये चैप्टर नंबर फोर हो गया, अलेवन नंबर वो आपके पास आयत करीमा हो गई। इसके अंदर जो डिस्कशन किया गया है वो सन एंड डॉटर के शेयर के बारे में, यानी बेटा और बेटी के शेयर के बारे में। इसी के अंदर डिस्कशन किया गया है मदर के शेयर के बारे में। इसी में डिस्कशन किया गया है फादर के शेयर्स के बारे में। तो औलाद में चाहे बेटा या बेटी मौजूद हों या सन की जगह पर ग्रांड सन मौजूद हो और डॉटर की जगह पर ग्रांड डॉटर मौजूद हो, तो औलाद के अंदर बेटा बेटी, पोता पोती, परपोता परपोती ये आपके पास मौजूद हैं। ये इसका डिस्कशन आयत नंबर ग्यारह के अंदर है। माँ के बारे में डिस्कशन आयत नंबर ग्यारह में, वालिद साहब के बारे में आयत नंबर ग्यारह में मौजूद है। और आयत करीमा बारह जो शुरू होती है वलकुम निस्फ़ मा तरक, यहाँ से इस आयत करीमा के अंदर फोर ट्वेल्व के अंदर जो डिस्कशन है वो डिस्कशन है हस्बैंड का शेयर कितना होगा, वाइफ का शेयर कितना होगा, और इसके अंदर डिस्कशन है मैटरनल ब्रदर का, मैटरनल ब्रदर का। आयत नंबर 176 के अंदर जो शुरू होती है यस्तफ्तूना का, आखिरी जो आयत है सूरा निसा की, यस्तफ्तूना का, कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फ़िल फ़िल कलाला, इसके अंदर जो डिस्कशन किया गया है वो डिस्कशन किया गया है जिसको हम फोर वन सेवेंटी सिक्स बोल सकते हैं। इसके अंदर जो डिस्कशन किया गया है वो डिस्कशन किया गया है रियल ब्रदर का, रियल सिस्टर का, और according to the scholar real brother अगर ना हो, रियल सिस्टर ना हो, तो इसकी जगह पर पैटर्नल ब्रदर और पैटर्नल सिस्टर का। तो कुरान करीम में इतने हिस्से ही मौजूद हैं, इतने लोगों के। बाकी दादी का हिस्सा, नानी का हिस्सा, ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में आया। बेटी के साथ में पोती का कितना शेयर होगा ये भी वहाँ से हदीस मुबारक से मिलेगा। तो ये जो हिस्से कुरान करीम में मौजूद हैं, जो फिक्स्ड हैं, दो तरह के शेयर हमारे पास मौजूद हैं, फिक्स शेयर और अनफिक्स शेयर।
तो कितने लोगों के फिक्स शेयर मौजूद हैं? यहाँ पे मैंने कुछ किताबें लिखी हैं, बहुत सारी किताबें मेरी मौजूद हैं। ये किताब मैंने एक लिखी थी स्टार्टिंग के अंदर सबसे पहले। इस किताब का नाम, ये किताब सारी आपको दे दी जाएंगी इंशाल्लाह। ये किताब है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ my inheritance, मेरी संपत्ति का बंटवारा कैसे हो। तो ये मैंने अपने ऊपर लिखी है कि अगर मेरी डेथ होती है तो मल्टीपल केस स्टडीज़ में किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन किया जाए। एक आर्टिकल रेडियंस के अंदर आया था, ये वो आर्टिकल्स है। इस्लामी कानून विरासत या इस्लामिक लॉज ऑफ inheritance, इसके अंदर हमने क्या किया है कि जो आयत करीमा ग्यारह, बारह और वन सेवेंटी सिक्स है, अलेवन, ट्वेल्व और वन सेवेंटी सिक्स के अंदर और अहादीस मुबारक के अंदर जितने कॉम्बिनेशंस एग्जिस्ट हो सकते हैं वो सारे इसके अंदर दे दिए गए हैं कि कितने तरह के वारिसीन होते हैं, ज़बिल फ़रूज़ हैं, असबात हैं, ज़बिल अरहाम हैं। कोर्ट की लैंग्वेज में इनको शेयरर्स कहा जाएगा, रेसिडुअरी कहा जाएगा और किंड्रेड, डिस्टेंट किंड्रेड कहा जाएगा। फिर जो ज़बिल फ़रूज़ हैं यानी जिनके हिस्से फिक्स्ड हैं, उसमें केवल चार ही मेल हैं। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो केवल चार मेल का जिक्र है, हस्बैंड का, फादर का, दादा का और मैटरनल ब्रदर का। मैटरनल ब्रदर वो कि जिसकी माँ सेम है लेकिन फादर अलग अलग हैं, यानी दूसरी शादी हुई है किसी औरत की, उससे आपके पास एक बेबी है और एक पहली शौहर से है, तो यहाँ पर वो दोनों जो भाई बनेंगे वो मैटरनल या यूटेराइन ब्रदर बनेंगे। तो ये फोर मेल का डिस्कशन है। और ये एट या नाइन कुछ बुक्स के अंदर दादी और नानी को एक साथ कंसीडर किया गया है, कुछ में अलग किया गया है। तो एटलीस्ट एट जो है फीमेल हैं जिनके हिस्से कुरान करीम में फिक्स्ड हैं। क्योंकि आपके मालूम है कि साढ़े चौदह सौ साल पहले की अगर हम बात करें तो एट that time जो फीमेल था, फीमेल थे यानी औरत का कोई भी हिस्सा प्रॉपर्टी में नहीं दिया जाता था, ना बच्चों को कोई हिस्सा दिया जाता था, ना बूढ़ों को कोई हिस्सा दिया जाता था और ना ही फीमेल को कोई। तो अल्लाह तबारक ताला ने उन लोगों के हिस्से फिक्स कर दिए फरीदत मिन अल्लाह के अंदर, यूसीकुमुल्लाह के अंदर, जिसके हिस्से हम देते नहीं थे। और दूसरी कैटेगरी बना दी गई असबात की, रेसिडुअरी की। पहले जो बड़ा बेटा होता था वही सारी प्रॉपर्टी का मालिक होता था। तो यहाँ पर रेसिडुअरी के अंदर इतनी तरह की कैटेगरी है, धीरे धीरे इंशाल्लाह आप सारी सीख जाएंगे। तो ये सारी पीडीएफ मैं आपको फॉरवर्ड कर दूंगा। फिर असबा बिगारी के अंदर मैन एंड वीमेन वुमेन आते हैं आपके पास, तो उसके अंदर कौन कौन लोग यहाँ पर आएंगे इसके बारे में डिस्कशन है। तो इस पर ज़्यादा आपको फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह क्वेश्चन हम प्रोसीड करेंगे, बार बार इसको देखेंगे, इंशाल्लाह याद हो जाएगा।
तो ये सारी पूरी लिस्ट है कितने तरह के इनहेरिटर्स मौजूद हैं, किसके कितने शेयर्स मौजूद हैं, जब औलाद मौजूद हो औलाद मौजूद ना हो, इन सब के रेफरेंसेस जो है आप अपने मोबाइल फ़ोन में इस्लाम 360 का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जो एक सॉफ्टवेयर है इस्लाम 360, उसको आप डाउनलोड कर लें, वो ऑथेंटिक है वर्ल्ड वाइड, और वहाँ से सारे इंटरनेशनल नंबर आपको सारे मिल जाएंगे। तो यहाँ पर बुक के बीच में, चूँकि एक तरफ से ये बुक उर्दू में है, एक तरफ से इंग्लिश में है, तो यहाँ पर ये रेफरेंसेस दिए जा चुके हैं कि INHERITANCE के बारे में कहाँ पर है, हस्बैंड के बारे में कौन कौन सी हदीस मुबारक के अंदर है, ये सब के रेफरेंसेस इंटरनेशनल हदीस से लिए गए हैं ताकि किसी को कोई कन्फ्यूज़न पैदा ना हो। और इस किताब के बैक एंड से ये फिर हमने इसको उर्दू में लिख दिया गया, चूँकि कुछ हज़रात को उर्दू चाहिए, कुछ को इंग्लिश चाहिए। फिर रमज़ान में हमने एक ये स्पेशल प्रोग्राम शुरू किया था, इसके अंदर हमने सारी उन अहादीस मुबारक को, कुरान करीम की उन आयतों को इकट्ठा कर दिया है, इंग्लिश में भी और उर्दू के अंदर भी, जो रिलेटेड हैं INHERITANCE से। तो यहाँ से आपको सारी मालूमात पता लग, लग जाएगी कि कौन सा हदीस कहाँ से ली गई है, ताकि जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो उसमें फिर ये कोई शक शुबा शुबा ना रहे कि भाई ये कहाँ से लिया गया है। ये किताब उन लोगों के लिए जो उन्होंने, जिनको हिंदी आती है, उसी किताब का, यानी जो ये इस्लामिक लॉज ऑफ INHERITANCE था, इसको जो है उर्दू से आपके पास वो हिंदी के अंदर ट्रांसलेट कर दिया गया है। पॉकेट साइज़ ये बुक है। एक बुक है रूल्स ऑफ रिटर्न के नाम से, कि समटाइम्स प्रॉपर्टी को हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो प्रॉपर्टी बच जाती है, तो उसका कैलकुलेशन कैसे हो, इसको डॉक्टराइन ऑफ रिटर्न कहा जाता है या रूल्स ऑफ रिटर्न कहा जाता है, जो बुक्स आपके पास लॉ में पढ़ाई जाती हैं। ये किताब उन लोगों के लिए लिखी गई है, मदारिस के लोगों के लिए, because mathematics ना आने की वजह से, चूँकि फ्रैक्शनल मैथमेटिक्स पर बेस्ड है, जितना भी हम कैलकुलेशन करेंगे, तो ये किताब उनके लिए लिख दी गई है ताकि वो फ्रैक्शनल मैथमेटिक्स को सीख सकें, कैसे फ्रैक्शनल मैथमेटिक्स किया जाएगा। और ये अवेयरनेस के लिए फोल्डर है ताकि ये लोगों के लिए आगे फॉरवर्ड कर सकें, जिसके बारे में ये बता दिया गया कि इसमें जो है बेदारी के क्या क्या तरीके होने चाहिए, छुट्टियां होती हैं बच्चों की तो स्कूल की समर वेकेशन के अंदर उनमें क्विज़ हों, कंपटीशन हो, आर डब्ल्यू सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे अलग अलग मकतब फ़िक्र के लोगों को बुलाकर इस पर प्रोग्राम कराने चाहिए। इसी तरीके से काफ़ी और भी चीज़ दी गई हैं कि मसाजिद के अंदर क्या करना चाहिए, कि जो ख़तीब को इस INHERITANCE के मौजू के ऊपर एक सीरीज़ शुरू होनी चाहिए ताकि लोगों के बीच में बेदारी पैदा हो। तो ये एक थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था, यहाँ से हम अब क्लास शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। मुझे एक मिनट का टाइम दें, इसको मैं ज़रा फ्रेश कर लूँ।
एक साइट भी हमने अभी डेवलप करवाई है जो अभी ऑनलाइन इंशाल्लाह शुरू हो जाएगी कुछ दिनों के बाद। इस्लामिक Inheritance रिसर्च सेंटर के नाम से एक इदारा कायम किया गया है, जिसमें कुरान करीम के अंदर जो कोट हैं इंग्लिश में और उसका सूरह निसा की आयत नंबर ग्यारह, बारह और वन सेवेंटी सिक्स का ट्रांसलेशन दे दिया गया है यहाँ पर। और इसी तरीके से उर्दू में और हिंदी में जो बुक्स हैं, बुक्स इंग्लिश में Inheritance पे कौन कौन सी हैं, उर्दू में कौन कौन सी हैं, इसको आप जो है साइट से फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो सारी बुक्स डाल दी गई हैं, अल्लाह का शुक्र है। तो काफ़ी मटेरियल मौजूद है आपकी स्टडी करने के लिए, जो भी रिसर्च करना चाहते हैं। इसी तरीके से उर्दू के अंदर भी बहुत सारी बुक्स हैं, अरबी के अंदर भी हैं और धीरे धीरे इंशाल्लाह ऐड होती चली जा रही हैं। तो I think ये साइट जो है तकरीबन दस बारह दिन में अब आ जाएगी। तो ये उर्दू के अंदर सारी किताबें मौजूद हैं जो लोग उर्दू में पढ़ना चाहते हैं। और यहाँ पर जो स्कॉलर्स हैं जिनके थ्योरेटिकल लेक्चर्स मौजूद हैं Inheritance के ऊपर हिंदुस्तान के और दूसरे मुल्क के, उनके नाम के साथ में उनके वीडियो की लिस्ट दे दी गई है। यहाँ पर इन सब की लिस्ट दे दी गई है। बहुत सारे उलमा कराम हैं जिनकी लिस्ट यहाँ पे दी गई है। तो यहाँ से आप उनके व्यू सुन सकते हैं Inheritance के ऊपर। और इसका दूसरा जो टैब है कैलकुलेशन बेस्ड, उसमें जिन हजरात ने कैलकुलेशन सिखाई है, मैथमेटिक्स कैसे है, Inheritance का कैसे यूज़ किया जाएगा, तो वो वीडियोज़ यहाँ पे दिए गए। ये मेरे वीडियो हैं, मुफ्ती साहब के हैं, नासिर साहब के हैं, उमर साहब के हैं, खालिद साहब के हैं। इस तरीके से शेख किफ़ायतुल्लाह सनाबिली जो महाराष्ट्र से प्रोग्राम लेते हैं, शेख के अबू यासिर अमीनुर रहमान उमरी मदनी या बेंगलोर में है, ये भी मीरास की क्लास लेते हैं। तो ये लेक्चर्स यहाँ पे डाल दिए गए हैं। और यहाँ पे फिर बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप देख सकते हैं फ़िलहाल। यहाँ पे स्कॉलर्स का पैनल है जहाँ पे उनके के अंडर में ये सारा वर्कआउट हो रहा है। इनमें से कुछ लोगों को आप शायद जान भी होंगे, जानते भी होंगे। तो ये यहाँ पर उनके टेलीफोन्स नंबर वगैरह आ जाएंगे, उनकी परमिशन से उनकी मेल आईडीज़ वगैरह आ जाएंगी, तो डायरेक्टली भी क्वेश्चन पुटअप किया जा सकते हैं। और इसके अंदर पोर्टल के अंदर भी यहाँ पे कैलकुलेटर्स डाला जाएगा कि अगर किसी को डायरेक्टली कैलकुलेट करना हो तो वो जाके कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे कैलकुलेटर इंशाल्लाह अरबिक और इंग्लिश के आ जाएंगे। I think इतना डिस्कशन काफ़ी है। अब यहाँ पे हम क्लास शुरू करते हैं। जो सिलेबस हम फॉलो करेंगे ये सिलेबस है Inheritance के टॉपिक का। इसमें से सारा तो कवर्ड नहीं हो पाएगा, इसमें हम कुछ आपको होमवर्क दिया करेंगे, कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे कराया करेंगे। आज का जो टॉपिक है जो हम शुरू करेंगे वो शुरू करेंगे यहाँ से कि गिफ्ट और हिबा क्या है, विल और वसीयत क्या है, Inheritance और तरका क्या है, और फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, अगर कोई शख्स मर जाता है तो कितनी ड्यूटीज़ हमारे पास छोड़कर जाता है, और उसकी अप्रोच क्या होगी जो कैलकुलेशन किया जाएगा Inheritance का अमाउंट और विल का अमाउंट। उसके बाद इंशाल्लाह फिर आपके क्वेश्चंस लेंगे, जो भी आप क्वेश्चन देना चाहेंगे। तो यहाँ पर गिफ्ट और हिबा से रिलेटेड जो हदीस मुबारक हैं वो आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, मुस्लिम शरीफ के अंदर और तिरमिज़ी के अंदर और भी हदीस मुबारक के अंदर मौजूद है। गिफ्ट के बारे में ये कहा गया है कि जब भी आप गिफ्ट देंगे तो पहली चीज़ तो याद रखें, कुछ लोग ये कहते हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी में Inheritance को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, हमने अपनी ज़िंदगी में तरका डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया। तो याद रहे कि तरके का डिस्ट्रीब्यूशन मौत के बाद होता है, ज़िंदगी में नहीं होता है। तो याद रखें कि जो हम ज़िंदगी में देते हैं, अपनी लाइफ में जो भी हम किसी को देते हैं वो क्या होता है, गिफ्ट होता है। गिफ्ट जो है not equal to Inheritance, ये Inheritance के बराबर नहीं है। Inheritance हमेशा आपकी डेथ के बाद ही होगी डिस्ट्रीब्यूट। गिफ्ट आप अगर देना चाहते हैं तो किसी को कम और ज़्यादा अपनी लाइफ में दे सकते हैं, बट हदीस मुबारक ये है कि जब अपनी ज़िंदगी में अपनी औलाद के बीच में, अपने किड्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करें, तो चाहे मेल हो या फीमेल हो, लड़का हो या लड़की हो, उसको हमने इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करना है। ये जो हमने रमज़ानों में प्रोग्राम शुरू किया था वो पीडीएफ आपके व्हाट्सएप पे हम भेज देंगे। क्लास के बाद हमें व्हाट्सएप कर दीजिए ताकि हम आपको वो सारी किताबें सेंड कर दें, जहाँ से आपको हदीस मुबारक मिल जाएगी। क्या ये सही है कि ज़िंदगी में जब डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा तो तरका नहीं कहलाएगा, वो क्या कहलाएगा, गिफ्ट कहलाएगा। गिफ्ट अपनी औलाद के बीच में करना चाहते हैं, चाहे लड़का लड़की हो, मेल और फीमेल हो, तो भी उनके बीच में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया हुआ है।
इसकी तफसील आपको यहाँ से मिल जाएगी, क्योंकि हमारा जो मेन स्पेशलाइजेशन है वो है कि कैलकुलेशन कैसे किया डिस्ट्रीब्यूशन पर, उसके हम फोकस करेंगे। अदरवाइज़ तो गिफ्ट के ऊपर एक ज़ख़ीम किताब मौजूद है जो आपको मेरे ही इससे वेबसाइट से मिल जाएगी, इस्लामिक इससे Inheritance रिसर्च सेंटर की वेबसाइट से। विल या वसीयत के बारे में कुरान करीम में भी आयत नंबर 11 में एक बार और आयत नंबर 12 में तीन बार आया है विल के बारे में, और बाकी हदीस मुबारक के अंदर मौजूद है। तो विल जो हम कर सकते हैं, तो विल की जो मैक्सिमम लिमिट है, विल की जो मैक्सिमम लिमिट है वो डिफाइन की गई है शरीयत के अंदर, लेस देन और इक्वल टू कितना, वन बाय थ्री, एक तिहाई से ज़्यादा की वसीयत नहीं कर सकते। वसीयत वन थर्ड की जा सकती है, और हदीस मुबारक के अकॉर्डिंग हम वसीयत उनके लिए नहीं कर सकते जिनके हिस्से अल्लाह ताला ने फिक्स कर दिए हैं। मदारिस के लिए वसीयत की जा सकती है, किसी दूसरे गरीबों के लिए वसीयत की जा सकती है, पानी के कुएँ खुदवाए जा सकते हैं, मोटर पंप लगवाए जा सकते हैं, यतीम बच्चों की किफ़ालत के लिए दिया जा सकता है, सौतेली माँ है, सौतेला बाप है, उसका कोई शेयर नहीं होता, उनको दिया जा सकता है। तो उसकी तफसीलात हदीस मुबारक में मौजूद हैं। बट विल किस पर नहीं की जा सकती, जिनके हिस्से यूसीकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, या आयत नंबर बारह के अंदर, वलकुम निस्फ़ु मा तरका, या आयत नंबर वन सेवेंटी सिक्स के अंदर, यस्तफ्तूना का जो शुरू होती है। हदीस मुबारक के अंदर जो शेयर मौजूद हैं, दादी और नानी को वसीयत नहीं कर सकते क्योंकि उनके हिस्से भी फिक्स्ड हैं। बेटी की मौजूदगी में पोती का हिस्सा कितना होगा, उनके हिस्से भी वहाँ पर मौजूद हैं। तो जिनके हिस्से फिक्स हैं, अल्लाह तबारक ताला ने ख़ुद फिक्स कर दिए हैं, उनको हम वसीयत नहीं कर सकते हैं। वसीयत की लिमिट एक तिहाई से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। कैसे वसीयत को, विल को कैलकुलेट करेंगे, तो जो विल होगा वो आप अपनी लाइफ में लिखेंगे, बट वो इम्प्लीमेंट होगी आपकी डेथ के बाद। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे इंशाल्लाह उसको अभी देखते हैं। तीसरा जो टर्म है वो है Inheritance. Inheritance जो होगा हमेशा वो आफ्टर डेथ होगा, आपकी हमारी मौत के बाद ही ये अमल पिक्चर में आएगा। तो जाहिर सी बात है कि हम, हमारा इन्वॉल्वमेंट इसमें कुछ नहीं रहेगा, हमारी डेथ हो चुकी होगी, हमारे जो घर के रिलेटिव्स होंगे ये ड्यूटी उनकी है कि वो आपस में डिस्ट्रीब्यूट करें, बट हमारी ड्यूटी ये बनती है कि हम अपनी औलादों को, अपने रिश्तेदारों को इस्लामिक लॉज ऑफ Inheritance के बारे में सिखा के जाएं, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस मुबारक है, मिशकात शरीफ की हदीस है two zero seven two zero seven nine I think. उसके अंदर हाँ, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस के अंदर ये मौजूद है टू ज़ीरो नाइन वन के अंदर कि ये आधा इल्म है, ये वो इल्म है जो दुनिया से सबसे पहले रुखसत हो जाएगा। इस इल्म को सीखो और सिखाओ। मिशकात शरीफ की ये हदीस मुबारक के अंदर है कि जिस शख्स ने किसी की मीरास काटी, अल्लाह तबारक ताला आखिरत में उसकी जन्नत की मीरास को काट देगा। ये सारी हदीस इस बुक के अंदर मौजूद हैं जो हमने रमज़ान के अंदर स्पेशल प्रोग्राम के अंदर ये यहाँ पर ये सारी हदीस मुबारक मौजूद हैं। कि थ्री ज़ीरो सेवन एट के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अपने वारिस की मीरास काटी तो रोज़ क़यामत अल्लाह ताला उसकी जन्नत की मीरास काट देगा। तो इस तरह की सारी हदीस मुबारक का ज़ख़ीरा इस किताब के अंदर ऐड कर दिया गया है। अब यहाँ पर अगर जब किसी शख्स की मौत हो जाती है तो वो हमारे ऊपर चार ड्यूटीज़ छोड़ कर जाता है या उसके चार राइट्स हैं। सबसे पहले उसका कफन दफन किया जाता है। ये ऑर्डर है, इसी ऑर्डर में हमने फॉलो करना है हदीस मुबारक की रोशनी में। तो सबसे पहले उसका कफन दफन किया जाता है, फिर उसके ऊपर कोई कर्ज़ है तो उसके कर्ज़ की अदायगी की जाती है। उसने अगर कोई विल लिखी है तो विल का इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा और फोर्थ नंबर पर उसका जो अमाउंट बचता है वो उसके इनहेरिटर्स में या उसके एयर्स में, उसके वारिसीन में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन लेके चलते हैं कि जब कोई शख्स मरता है तो चाहे उसका बैंक बैलेंस, उसकी कार, उसकी कोठी, एग्रीकल्चर की लैंड हो, या आपके पास बिटकॉइंस हो, शेयर मार्केट में लगा हुआ पैसा हो, या उसका उधार पैसा कहीं पर ही पड़ा हुआ है, उन सबको हम जोड़ेंगे। जो भी प्रॉपर्टी है, कार है, कोठी है, बंगला है, गोल्ड है, सबका अमाउंट हम जोड़ेंगे कॉस्ट के अंदर। तो लेट से मान लेते हैं, सपोज कर लीजिए कि उसका जो टोटल प्रॉपर्टी अमाउंट है वो एक लाख रुपए, इसको हम इमेजिन करके चल रहे हैं, कुछ भी अमाउंट हो सकता है। एक लाख रुपए है जो शख्स मरा, उसके कफन दफन पे जो खर्च किया गया वो दस हज़ार रुपये फॉर एग्जाम्पल खर्च हुए। उसके ऊपर जो कर्ज था वो फॉर एग्जांपल तीस हज़ार रुपये का उसके ऊपर कर्ज था, थर्टी थाउजेंड का। उसने विल कर रखी थी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की। तो हमने यहाँ पर कफन दफन पे जो एक्सपेंस है वो करना है, कर्ज जिसका था वो वापस जाना है, लेकिन विल का अमाउंट के अंदर एक रूल ये है कि वो not less than, not greater than one third, less than और equal to one third will होनी चाहिए। तो क्या ये विल का अमाउंट मरने वाले ने ठीक किया है? यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, इसको हमने कैलकुलेट करना पड़ेगा। इन तीनों के अखराजात निकालने के बाद जो रेस्ट ऑफ the amount बचेगा वो Inheritance Amount कहलाएगा। तो पहले हम निकालेंगे विल के अमाउंट को। तो विल के अमाउंट को निकालने के लिए ये फार्मूला है। यहाँ पर वन लाख में से एक लाख रुपए में से आप माइनस करेंगे किसको? कफन दफन के अमाउंट को। कफन दफन का अमाउंट कितना है? दस हज़ार रुपये। और कर्ज मरने वाले के ऊपर कितना है? तीस हज़ार रुपये। हो सकता है ना हो तो आप इसको जीरो कर देंगे, जाहिर सी बात है, फार्मूला तो यूज़ किया जाएगा। और ऑब्लिक थ्री जो भी अमाउंट आएगा बचकर, तो यहाँ पर एक लाख रुपए से अगर हम इसको दस हज़ार को और चार तीस हज़ार को लेते हैं तो कितना आता है? चालीस हज़ार आता है, ऑब्लिक थ्री। तो विल का अमाउंट कितना निकल कर आ गया? अगर कोई शख्स ये समझता था कि जो विल जो होगी एक लाख के ऊपर अप्लाई होगी, तो विल एक लाख पे अप्लाई नहीं होगी। Will apply कब होगी? जब कफन दफन और कर्ज का अमाउंट निकाल दिया जाएगा तो बचे हुए अमाउंट के ऊपर will apply की जाएगी अकॉर्डिंग टू the Islamic शरिया। तो ये कितना हो गया? साठ हज़ार हो गया। साठ हज़ार से तीन को डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? बीस हज़ार। यानी अगर किसी शख्स ने अकॉर्डिंग टू this question जो हमने यहाँ लिखा है, यहाँ पर अगर उसने जो वसीयत पच्चीस हज़ार की की है तो हम क्या करेंगे, इसको रिड्यूस किया जाएगा और इसको रिड्यूस करके कितना किया जाएगा? ट्वेंटी थाउजेंड किया जाएगा। अगर वारिसीन जो हैं, अगर वो एग्री करते हैं कि भाई पच्चीस हज़ार दे दिया जाए तो ठीक है, लेकिन मान लीजिए कि तीन वारिसीन थे, एक वारिस ये कहता है कि भाई पच्चीस हज़ार नहीं जाएगा, बीस जाएगा, तो फिर हमें बीस ही देना पड़ेगा। अगर सारे एग्री हैं तो पच्चीस दिया जा सकता है। तो according to the formula, according to the Islamic Sharia, एक लाख के ऊपर जो आ, विल का अमाउंट आ रहा है वो कितना आ रहा है? ट्वेंटी थाउजेंड आ रहा है। अगर उसके ऊपर कफन दस हज़ार रुपये खर्च हुआ और कर्ज तीस हज़ार रुपये का खर्च हुआ। यहाँ पर किसी का कोई क्वेश्चन है या सारे लोगों को समझ में आ गया? विल का अमाउंट कैलकुलेट जो किया गया इसमें किसी का कोई क्वेश्चन है? समझ अगर ना आया हो तो प्लीज़ बता दें।
किसी का जवाब नहीं आ रहा है भाई, समझ में आया कि नहीं आया?
क्लियर है।
क्लियर है, ठीक है। तो बिल्कुल क्लासरूम की तरह हम इसको लेके चल रहे हैं, क्योंकि ये सबको आना ज़रूरी है। हर एक के साथ में ये मरहला होना है जो यहाँ पे लिखा हुआ है। आपके का कफन दफन लेट से किसी और ने अगर कर दिया, कर्ज आपके ही माल से अदा किया जाएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी। मैं अभी क्लास में हूँ, मैं जी जी हाँ, मैं साढ़े दस बजे कॉल करता हूँ आपको। ठीक ठीक। तो ये अमाउंट आया बीस हज़ार रुपये। अब जो Inheritance Amount है, Inheritance Amount के लिए फार्मूला क्या हुआ कि सारे एक्सपेंस निकालने के बाद जो बचेगा, तो आप सारे अमाउंट के यहाँ रख दीजिए। ये वन लाख था, वन लाख में से इसको हम शॉर्ट में लिख लेते हैं कि जो कर्ज था वो टेन के था, यानी दस हज़ार रुपये, जो कफन दफन था वो दस हज़ार रुपये था, जो डी ए यानी जो कर्ज था ये थर्टी के तीस हज़ार रुपये, और वसीयत ट्वेंटी के यानी बीस हज़ार रुपये। इन सबको अगर हम करते हैं तो ये वैल्यू जो हम निकालते हैं यहाँ से ये टोटल वैल्यू निकल कर आती है बीस और ये तीस पचास और दस साठ, सिक्सटी थाउजेंड। तो यहाँ से जो Inheritance Amount निकल कर आया हमारा वो कितना निकल कर आया, चालीस हज़ार रुपये, फोर्टी थाउजेंड। अब ये फोर्टी थाउजेंड, जी क्या हुआ,
नहीं, हाँ, चालीस हजार आया था ना, आप सिक्सटी थाउजेंड डाल रहे हो।
हाँ सिक्सटी थाउजेंड ये माइनस हो गया ना यहाँ से, कफन दफन कर्ज और विल, तो Inheritance Amount कितना आया फोर्टी थाउजेंड। तो फोर्टी थाउजेंड सिक्सटी कैसे आएगा, एक लाख में सिक्सटी माइनस करेंगे फोर्टी तो आएगा ना।
ठीक ठीक।
टोटल जो मालियत थी मरने वाले की, कार कोठी बंगला वगैरह, वो एक लाख रुपए का था, उसमें से कफन दफन दस हज़ार रुपये माइनस किया, कर्ज तीस हज़ार रुपये, विल ये तो तीस और बीस ये पचास, दस साठ, ये साठ हज़ार रुपये हो गया। साठ हज़ार एक लाख से कटेंगे तो कितना आ जाएगा, चालीस हज़ार आ जाएगा। क्लियर है अभी सबको ये? यहाँ तक कोई डाउट?
क्लियर है, अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है।
अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब यहाँ से फोर्टी थाउजेंड का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो, इसके ऊपर मैंने सात साल स्पेंड किए हैं अपने, जो मैंने किताबें लिखी हैं। एक बड़ी ज़ख़ीम किताब है मैथमेटिक्स ऑफ Inheritance के नाम से, जो आपको फ़्लिपकार्ट पे मिलेगी। तकरीबन दो सौ चार क्वेश्चन मैंने उसमें सॉल्व किए हैं। तो मैंने उसी में से कुछ ही क्वेश्चंस आपके लिए लिए हैं। तो कैसे फोर्टी थाउजेंड को वारिसीन में तकसीम किया जाए, तो लेट्स एज्यूम यहाँ पे एक सवाल हम ले लेते हैं, ये एक सवाल हम ले लेते हैं यहाँ पे।
ये एक क्वेश्चन है कि डिस्ट्रीब्यूट किया जाए Inheritance Amount को। हमारा अमाउंट कितना निकला है? फोर्टी थाउजेंड, चालीस हज़ार रुपये हमारे पास मौजूद हैं और शख्स के जो मरा है, अभी चार करोड़ भी हो सकते हैं, और जो मरा है वो कौन है? हस्बैंड है। उसने अपने पीछे अपनी माँ को, अपने वालिद साहब को, अपनी बीवी को, एक बेटा और एक बेटी को। ये हमने सवाल ले लिया कुछ इस तरीके से, जिसके अंदर जो है सूरा निसा की आयत नंबर ग्यारह और आयत नंबर बारह को हमने इंक्लूड कर लिया, क्योंकि माँ बाप और बेटा बेटी का हिस्सा आयत नंबर ग्यारह में, वाइफ का आयत नंबर बारह के अंदर है। तो जब कभी भी कोई क्वेश्चन आप पुटअप करेंगे या कोई क्वेश्चन आपसे पुटअप करेगा तकसीम मीरास के लिए, तो आप उससे दो सवाल पुटअप करेंगे कि भी एक तो डेथ, डेट ऑफ डेथ चाहिए, क्योंकि मल्टीपल लोग किसी घर में मर सकते हैं, किसकी डेथ कब हुई है और उसने अपने पीछे किन किन लोगों को छोड़ा है। तो मरने वाले ने अपने पीछे इन लोगों को छोड़ा है और कफन दफन कर्ज और विल के अमाउंट के बाद ही चालीस हज़ार रुपये बचे हैं, तो कैसे डिस्ट्रीब्यूट किए जाए। इस सवाल को करने के लिए हमें तकरीबन तीस मिनट चाहिए होंगे। किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है जी? थर्टी मिनट्स दे सकते हैं आप लोग?
हाँ जी।
ठीक, शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टेप नंबर वन में यहाँ लिखेंगे list of inheritors and their shares. जो लोग उर्दू में लिखना चाहते हैं, इसका मतलब हो गया कि वारिसीन की फहरिस्त और उनके हिस्से, वारिसीन और उनके हिस्से। अब वारिसीन की जो लिस्ट दे दी गई है वो mother father wife, mother father wife और एक बेटा और एक बेटी, बेटा और एक बेटी। माँ का जो हिस्सा है वो फिक्स्ड है, तो फिक्स शेयरर बोलें या उसको ज़बिल फ्रूज बोलें, तो ज़बिल फ्रूज को हम जेड एफ लिखेंगे। जो किताब है हम वो किताब आपको अभी फॉरवर्ड कर देंगे। ज़बिल फ्रूज कहा जाता है या फिक्स शेयरर कहा जाता है उन लोगों को जिनके हिस्से फिक्स्ड हैं। तो माँ का हिस्सा फिक्स्ड है अगर मरने वाले की औलाद हो। इसमें कौन मर रहा है? हस्बैंड की डेथ हो रही है।
उसकी औलाद है यानी बेटा और बेटी, तो माँ का हिस्सा वन बाय सिक्स है। ये कहाँ लिखा हुआ है? सूरा निसा की आयत नंबर ग्यारह के अंदर, चार ग्यारह के अंदर। तर्जुमा आप कुरान करीम का पढ़ेंगे तो वहाँ पे लिखा होगा कि अगर मरने वाले की औलाद मौजूद हो तो माँ का हिस्सा कितना है? वन बाय सिक्स है। इसी तरीके से वालिद साहब का हिस्सा भी फोर अलेवन के अंदर मेंशन है। अगर मरने वाले की औलाद में बेटा मौजूद हो ड्यू टू सन, तो वालिद साहब का हिस्सा वन बाय सिक्स है। अगर यहाँ पर ऐसा होता कि बेटा ना होता और बेटी होती तो वालिद साहब को दो शेयर मिलते, फिर वन बाय सिक्स भी मिलता प्लस आर रेसिड्यू भी मिलता अगर बचता तो। अभी उसके बारे में हम डिस्कशन नहीं कर रहे, अभी डिस्कशन कर रहे हैं कि यहाँ पर वालिद साहब का हिस्सा वन बाय सिक्स है क्योंकि औलाद में बेटा मौजूद है। वाइफ का हिस्सा वन बाय एट है अगर मरने वाले की औलाद हो। ये आयत करीमा चार बारह के अंदर लिखा हुआ है। ये भी जेड एफ है, ज़बिल फरूज़, इसका हिस्सा भी फिक्स है, वाइफ का हिस्सा भी फिक्स्ड है। सही बुखारी की हदीस कहती है कि जिनके हिस्से फिक्स्ड हैं पहले उनको दे दिया जाए और जो बच जाए वो करीबी मर्द रिश्तेदारों का होगा या रेसिड्यू का होगा, जो आपके पास रेसिडुअरी का होगा। तो अब यहाँ पे रेसिडुअरी में हमारे पास बेटा और बेटी हैं, तो यहाँ पे अगर हम इस बुक में जाते हैं और यहाँ पर जाते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि बेटा बेटी जब एक साथ होते हैं तो उनकी टर्मिनोलॉजी कहलाती है असबा बी गैरी, जिसको हम क्या बोलते हैं, असबात बोलते हैं, या असबात का मतलब हो गया जिसको हम क्या बोलते हैं, रेसिडुअरी बोलते हैं। तो यहाँ पर बेटा और बेटी अगर एक साथ एग्जिस्ट करते हैं तो इनको शेयर जाता है कुरान करीम की आयत नंबर ग्यारह के अकॉर्डिंग, यूसीकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उनसयन। तो यहाँ पर इनको जो शेयर मिलेगा ये कहलाते हैं असबा बी गैरी, जो टर्मिनोलॉजी है यानी रेसिडुअरी, और इनको क्या मिलेगा, आर बचा हुआ रेसिड्यू। और रेसिड्यू जो होगा उसमें इनका शेयर कितना होगा, टू इस टू वन होगा। ये दो शेयर जो होंगे ये सन के होंगे रेसिड्यू के अंदर, और एक जो होगा ये डॉटर का होगा। ये कहाँ पर मेंशन है? ये मेंशन है सूरा निसा की आयत नंबर चार ग्यारह के अंदर।
ये स्टेप नंबर वन हमने इस तरीके से लिखना है। अब हमें ये कैटेगराइज हो गया कौन किस कैटेगरी में आता है, किसका हिस्सा कितना है। Now come to the step number two. Step number two में हम निकालेंगे total share of Z F, यानी जो फिक्स शेयरर हैं उनका टोटल हिस्सा कितना है। तो यहाँ पर फिक्स शेयरर में माँ है, मदर लिख दिया, एम लिख दिया, फादर को एफ लिख दिया, वाइफ को डब्ल्यू लिख दिया। माँ का हिस्सा कितना है? वन बाई सिक्स है, फादर का वन बाई सिक्स है और वाइफ का वन बाई एट। कोई बताएगा कि इसका एलसीएम कितना आएगा? What will be the LCM? Six six eight का एलसीएम कितना आएगा? अगर नहीं आता तो मैं लेना बता देता हूँ, आप यहाँ पे सिक्स लिखेंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, सिक्स मल्टीपल टाइम से आप एक बार लिख लेंगे और एट एट लिख देंगे यहाँ पे, कितना आ जाएगा यहाँ से? अब ये आगे डिवीजन नहीं होगा, टू की मल्टीप्लाई थ्री से कर दिए और इसकी मल्टीप्लाई फोर से कर दिए, तो टू थ्री का कितना हो गया, सिक्स हो गया, और कितना हो गया, ट्वेंटी फोर हो गया। इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। ये क्लियर है सबको एलसीएम ट्वेंटी फोर? भाई अगर किसी को क्लियर ना हो तो प्लीज़ बता दें, नहीं तो चैट बॉक्स में लिख दें। तो यहाँ पे एलसीएम हो गया हमारा कितना, ट्वेंटी फोर। यहाँ पे वन बाई सिक्स की जगह पर कितना आएगा, कोई बताएगा हमें जो ऑनलाइन मौजूद है? वन बाई सिक्स की जगह पर कितना लिखा जाएगा जी? एनीबडी? भाई क्लास में बोलते रहेंगे तो हमें अच्छा लगेगा और पढ़ाने में भी मज़ा आएगा, बाकी को भी इंटरेस्ट आएगा। सारे खामोश रहेंगे तो फिर तो क्लास का मज़ा नहीं आ रहा ना। मेरी आवाज़ किसी को नहीं जा रही क्या?
आ रही है आवाज।
आ रही है।
आ रही है सर।
हाँ तो आ रही है तो बोलिए, अगर नहीं आता तो पूछिए, उसमें शर्म की कोई बात नहीं। इल्म को सीखने की एज जो है माँ की गो माँ की कोख से लेके और कब्र के आगोश तक है, हमें तब तक इल्म हासिल करना है। जी
स्टेप स्टेप टू समझ में आया नहीं, फिर एक्सप्लेन करिए।
ये एलसीएम समझ में आ गया, ट्वेंटी फोर कैसे आया?
हाँ समझ में आ गई।
ठीक है, अब सिक्स से जी सिक्स से ट्वेंटी फोर कट कीजिए, कितनी बार कट होगा?
जी सर समझ आ गया।
Three times.
Three time और four time?
Four times.
Four times, ठीक है।
four.
Four times, four times.
इसी तरीके से इस सिक्स से इसको कट करेंगे फोर टाइम्स, एट से कट करेंगे कितनी बार जाएगा?
Three times.
Three times. Total कितना हो गया? क्योंकि आप लोगों ने सीखना है, मैं तो सीख चुका, सात साल से मैंने रिसर्च कर ली पूरी, आप लोगों ने सीखना है।
ग्यारह इलेवन।
अलेवन बाय ट्वेंटी फोर हो गया, यानी जो टोटल आपके पास तरका है उसका अलेवन बाय ट्वेंटी फोर चला जाएगा ज़विल फ़ुरूज़ के अंदर। Now come to the step number three. Microphone off कर लीजिए, जब सवाल पूछा जाए तो आंसर दीजिए। स्टेप नंबर थ्री में शेयर ऑफ ए बी जी यानी असबा बी गैरी, ये टर्मिनोलॉजी भी हम साथ लेके चलेंगे ताकि ऐसा ना हो कि हम बिल्कुल खाली हो जाएं इल्म से। असबा बी गैरी का मतलब हो गया रेसिडुअरी। हम्म? इसमें कितने पार्ट हैं? पांच पार्ट हमें हल करने हैं। पहला part share left for, share left for बचा है किसके लिए? सन एंड डॉटर। एस का मतलब सन, डी का मतलब डॉटर, इसको आर से डिनोट कर दिए रेसिड्यू को। तो मरने वाले की जो पूरी संपत्ति है यानी जो होल एस्टेट है, उस होल में से माइनस कर दीजिए total share of Z F को, ज़विल फ़ुरूज़ के कुल हिस्से। तो टोटल संपत्ति एक है, टोटल एस्टेट वन है, उसमें से ग्यारह बटे चौबीस माइनस कर दीजिए। अब यहां पर कितना आएगा वैल्यू? ये जो ट्वेंटी फोर है ये ट्वेंटी फोर नीचे आ जाएगा, यही ट्वेंटी फोर यहां पर आ जाएगा, और ये जो अलेवन है ये कहां पर आ जाएगा? ये अलेवन कहां पर आ जाएगा? यहां पर आ जाएगा। तो चौबीस माइनस ग्यारह कितना हो जाएगा? कितना आंसर आएगा इसका जी? ये फ्रैक्शनल मैथमेटिक्स के सारे पार्ट थर्टीन ऑब्लिक ट्वेंटी फोर।
थर्टीन।
तो यहाँ पे ये ट्वेंटी फोर है, ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ये माइनस अलेवन हो जाएगा। तो अलेवन थर्टीन ऑब्लिक ट्वेंटी फोर किसका हिस्सा है? बेटा और बेटी का। इसका B part ratio of son and daughter S and D. यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उनसयैन, ये उसके अंदर आ गया, यानी रेशियो का मतलब हो गया निस्बत, बेटा और बेटी की निस्बत। तो ये हो गया S colon D equal to two colon one, ये दोनों की निस्बतें हो गई, यानी तेरह बटे चौबीस के अंदर इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। Step number C, addition of ratios, addition of ratio S plus D equal to two plus one equal to three. उनके रेशियो का जो एडिशन है वो तीन है, यानी तेरह बटे चौबीस के तीन डिवीज़न किए जाएँगे, उसमें से दो हिस्से किसको जाएँगे? बेटे को, और एक हिस्सा किसको जाएगा? बेटी को। तो क्या फार्मूला लगेगा इसका? इसका फार्मूला होगा शेयर ऑफ सन। तो शेयर ऑफ सन का फार्मूला है आर का मतलब residue, ratio of son oblique addition of ratio. तो ये मैथमेटिक्स का एक फार्मूला बना। आर कितना है हमारे पास? आर की वैल्यू कितनी है भाई? जो लोग हैं इंटरेस्ट लेके पढ़ें, प्लीज़ एग्जिट ना करें, हैं जो भी मौजूद हैं, क्योंकि ये हर एक को सीखना है। आयत नंबर सूरा निसा की आयत नंबर फोर थर्टीन और फोर फोर्टीन का जाके तर्जुमा पढ़ें कि उसमें क्या कहा गया है। हुँ? इसको पहले ये डिस्कशन कर लेते हैं। किसी का माइक खुला है उसको ऑफ कर दीजिए प्लीज़। देखें आयत नंबर तेरह और चौदह क्या कहती है, हमें थोड़ा सा डरना भी चाहिए। हम्म आयत नंबर चौदह क्या कहती है? हम्म और जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेगा और उसके मुकर्रर की हुई हदों से तजावुज़ कर जाए करे कर जाएगा, उसे अल्लाह आग में डालेगा जिसमें वो हमेशा रहेगा। तो हमें जो है ये ध्यान रखना है कि बंदों के जो हुकूक हैं उसके हुकूक के अंदर ये फ़र्ज़ है कि इस इल्म को सीखें, लोगों को सिखाएं, नहीं तो फिर हमारे लिए बहुत बड़ी तबाही का बाइस बन जाएगा ये। और ये मरहला हर एक के साथ में, ज़कात के लिए निसाब ज़रूरी है, बट मीरास के लिए निसाब कोई ज़रूरी नहीं है। वॉट एवर दी आपके पास एसेट्स आपके पास हैं उसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूशन होगा। आर की वैल्यू कितनी है भाई, कोई बताएगा? यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी रखें यहाँ से?
Thirteen by twenty four.
Very good, thirteen by twenty four, that will be the residue. और रेशियो ऑफ सन कितना है? बेटी की निस्बत कितनी है? दो, ये बेटी की निस्बत हो जाएगी। और एडिशन ऑफ their ratio कितना है?
Three.
तीन। अब इसको सिंप्लीफाई करें, कोई बताएगा कितना आंसर लिखूं मैं यहाँ पे?
चौबीस।
Direct multiplication.
Cross multiply.
हम्म, how much? किसी से भी कट नहीं रहा है ये।
Nine by forty eight.
कितना?
Thirty nine by forty eight.
Thirty nine by forty eight कैसे हो जाएगा?
Twenty six
इस दो से इसको कट कर दीजिए, बारह हो जाएगा। Thirteen oblique Thirty six. Simplify करके लिखिए सारा, और शेयर ऑफ डॉटर निकालिए अब इसी तरीके से। तो पाँच मिनट इंशाल्लाह लेंगे। Share of daughter R into ratio of daughter
One by three.
Oblique addition of ratio. R की वैल्यू कितनी होगी? This one, ratio of daughter कितना एक, एडिशन ऑफ रेशियो इतना, कितना बन गया है? How much? जी मल्टीप्लाई करें, सिंप्लीफाई करें, क्या आंसर आएगा? भाई इतना मैथ तो करना पड़ेगा, ज़िंदगी पूरी ज़िंदगी आप मैथ करते हैं, दुकान पे जाते हैं, पैसे देकर आते हैं, कम पैसे तो कोई वापस लेके नहीं आता ना दुकानदार से।
Thirteen by
हम्म, चौबीस की मल्टीप्लाई कीजिए, इस तरीके से पहाड़े भी याद हो जाएंगे हमें। जी भाई, Seventy two, very good.
seventy two.
अब ये देखें कि कुरान करीम में जो फिक्स था, अगर हमें सिर्फ इतना मालूम है, क्योंकि मदारिस के अंदर प्रॉब्लम ये है कि मैथमेटिक्स की कमी होने की वजह से वो इस पार्ट को हल करना मुश्किल हो जाता है। और दूसरा लैंग्वेज प्रॉब्लम, नया जनरेशन इंग्लिश या उर्दू जानता है, मदारिस में अरबी के अंदर पढ़ाया जाता है और जो टर्मिनोलॉजी है वो टफ है, तो यहाँ पे एक जनरेशन गैप सा आ गया है, तो इसको फिलअप हमने करना है दोनों चीज़ों को। तो ये कुरान करीम में है, ये कुरान करीम में ये भी मौजूद है, बट ये फिक्स शेयर है, ये अनफिक्स शेयर है, इसका शेयर हमने कैलकुलेट करना है जिसका तरीका बताया गया। अब सबके शेयर हमारे पास आ गए, अब फाइनल स्टेप पे आ जाइए, स्टेप नंबर फोर।
हाँ, वो पिछला स्क्रीन थोड़ी देर के लिए है।
जी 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 नोट कर लीजिए, ये सारी रिकॉर्डिंग हो रही है, इंशाल्लाह आपके उस पर भेज दिया जाएगा। अपने अपने नंबर शेयर कर दीजिएगा मेरे को, मेरे व्हाट्सअप के ऊपर जो ये नंबर लिखा हुआ है, अपने नाम के साथ में शेयर कर दीजिए, मैं उसका एक ग्रुप बनाकर आपको सबको अटैच कर दूंगा।
जी।
तो स्टेप नंबर फोर में हो गया total shares of all inheritors, total shares of all inheritors, सारे ही वारिसीन के हिस्से। तो वहां पर जो शेयर दे रखा था, माँ का दे रखा था जो कुरान करीम में है, फादर का भी फिक्स्ड है वन बाई सिक्स, वाइफ का भी औलाद की मौजूदगी में फिक्स्ड है, सन और डॉटर का हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया। माँ का हिस्सा वन बाई सिक्स, फादर का वन बाई सिक्स, वाइफ का वन बाई एट, सन का हिस्सा हमने निकाला थर्टीन ऑब्लिक थर्टी सिक्स, और डॉटर का हमने कितना निकाला? Thirteen oblique seventy two. अब इसमें जनरली जो बड़ा नंबर है वो हम देखें, क्या ये जो बड़ा जो नंबर है क्या सबसे कट रहा है सिक्स से, क्या ये डिवाइड हो सकता है सेवेंटी टू? जी
Six twelve seventy two.
हो सकता है। एट से हो सकता है डिवाइड?
हो सकता।
Yes sir.
हो सकता है, थर्टी सिक्स से भी हो सकता है। इसका मतलब जो बड़ा डिनोमिनेटर है वो हमारा एलसीएम हो जाएगा। अदरवाइज तो वो तरीका था कैलकुलेट करने का, वैसे ही हम कर लेंगे। तो ये सेवेंटी टू हो गया और ये ट्वेल्व हो जाएगा, ये ट्वेल्व हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा नाइन। यहाँ पर क्या आएगा थर्टी सिक्स ऑब्लिक, ये थर्टीन ऑब्लिक थर्टी सिक्स की जगह पर क्या लिखेंगे, यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी कोई बताएगा? जी इसके लिए हम क्या करेंगे कि सेवेंटी टू को थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे, कितना आएगा जी? छत्तीस से बहत्तर को डिवाइड करेंगे कितना आएगा?
Two.
To. जो वैल्यू आएगी उसको थर्टीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो ये वाली वैल्यू है, कितना आएगा?
टू।
Twenty six.
Twenty six, very good. तो यहाँ पे हम लिख देंगे ट्वेंटी सिक्स और यहाँ चूंकि डिनोमिनेटर और ये सेम है तो ऊपर ये थर्टीन आ जाएगा। अब जरा ये जोड़कर बताएं, क्या जो ऊपर नंबर लिखे गए हैं क्या ये ऊपर सेवेंटी टू आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अगर नहीं आ रहा तो हमने गलती की है। चेक कीजिए, कैलकुलेट कीजिए अपने कैलकुलेटर से, मोबाइल फोन में होगा रख के।
Yes, seventy two.
Seventy two, very good. तो हमने ये देख लिया कि अगर किसी शख्स के घर पे उसने, उसकी जब मौत होती है और वो मेल होता है यानी शौहर है, उसने अपने पीछे अपनी माँ को छोड़ा है, अपने बाप को छोड़ा है, अपनी बीवी को छोड़ा है, अपने एक बेटे और एक बेटी को छोड़ा है, तो उसकी प्रॉपर्टी बहत्तर हिस्सों में तकसीम की जाएगी। तो अब जो उसका अमाउंट है चालीस हजार, उसको कैसे तकसीम किया जाएगा? Last step, step number five, shares in amount. अब हमें अमाउंट से मतलब ये पता लग गया बहत्तर हिस्से होंगे, तो वन शेयर का जो अमाउंट होगा वो कितना होगा? यहाँ पे हम लिखेंगे Inheritance Amount और यहाँ पे लिखेंगे टोटल डिवीजन।
तो यहाँ पर चालीस हजार रुपये को किससे डिवाइड करेंगे हम?
Seventy two.
Seven to से। जरा कीजिए कितना आ रहा है कैलकुलेटर से, ये आप लोग निकालें तो अच्छा है, मुझे लिखते रहने दीजिए ताकि आपको
Five fifty five.
हम्म, कितना लिखें?
Triple five.
Triple five के बाद फ्रैक्शन, हाँ
Triple five point five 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 six.
five five five, ठीक, काफी काफी है, तीन बार काफी है।
हाँ जी।
अब यहाँ पे मदर को कितना मिलेगा? मदर को कितने हिस्से मिल रहे हैं? ट्वेल्व।
By six.
इस ट्वेल्व की Multiply कर दीजिए किससे?
Twelve.
ट्रिपल फाइव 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 से। कितने कितना कितने पैसे जाएंगे माँ को चालीस हजार में से? कैलकुलेट कीजिए।
Twelve into
हम्म ये ट्रिपल फाइव फिर dot triple five,
six thousand six hundred and sixty six.
six thousand six hundred sixty six, फिर ये सिक्स सिक्स आएगा, ठीक है, ये सेवन बन जाएगा जाके, चूंकि तीन सिक्स होंगे वहां पे।
हाँ six.
ये डॉटर हो गया, इसका फादर का भी सेम निकलेगा चूंकि फादर की का भी शेयर उतना ही था, छः हज़ार छः सौ छियासठ सिक्सटी सेवन। वाइफ को कितने शेयर जा रहे हैं? वाइफ को जा रहे हैं नौ हिस्से, तो nine multiplied by this value करें, कितना आ रहा है?
Nine multiplied by five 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 point five.
hmm. five, हाँ वही वैल्यू
Four thousand nine hundred and ninety nine point nine nine five.
कितना हो गया?
Four thousand nine hundred and ninety nine point nine nine five.
Nine nine, यानी पांच हजार रुपये वाइफ के पास चले गए।
हाँ जी।
सन को कितना हिस्सा मिल रहा है? छब्बीस। कितना होगा चेक करें।
Fourteen thousand four hundred and forty four point three
Forty thousand four hundred forty four point
three.
three three. Daughter कितना मिल रहा है?
हाँ सिर्फ थ्री। साढ़े चौदह।
डॉटर कितना मिल रहा है?
हाँ।
Thirteen multiplied this one.
जी कितनी आई वैल्यू?
आधा अमाउंट seven thousand two hundred and twenty two point two one five
कितना हो गया? Two one five का मतलब टू टू। अब इन सबको जोड़िए, क्या ये चालीस हज़ार के करीब आता है कि नहीं आता है? पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फ़र्क का तो रहेगा, कोई दिक्कत नहीं।
प्लस प्लस वो वैल्यू क्या था फिर से?
चालीस हज़ार के अराउंड आना चाहिए, अदरवाइज हमारी कैलकुलेशन में गलती है। जी कैलकुलेट किया किसी ने? जी किसी की वैल्यू निकल कर आई कि नहीं? सारे लोगों को इंडिविजुअली निकालना चाहिए कायदे में। किसी का भी नहीं आया
सर सर।
तो मुझे ही करना पड़ेगा। Sixty seven plus six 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 point six seven plus four nine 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 point nine nine plus fourteen four four point three three plus seven two two point two two equal. तो ये वैल्यू आ रही है thirty nine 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 nine, thirty nine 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 point nine eight, that is equal to the forty thousand. तो ये तरीका होगा Inheritance के सवालों को सॉल्व करने के लिए। ये क्लासेस जो रहेंगी साढ़े नौ से साढ़े दस रहेंगी, तकरीबन तीन महीने के आसपास ही बैच चलेगा, तीन साढ़े तीन तीन महीने, क्योंकि पंद्रह घंटे का हमने प्रोग्राम रखा हुआ है। हर महीने में सिर्फ चार ही घंटे मिल रहे हैं, तो तकरीबन साढ़े तीन महीने इसमें लग जाएंगे सीखने में। और पूरा जो करिकुलम है जो हम पढ़ेंगे उसकी ये वर्ड डॉक्यूमेंट के अंदर सवाल मौजूद है। तो हम जो शुरू करेंगे अगले हफ्ते से, हमने एक सवाल अब करवा दिया, हम यहाँ से शुरू करेंगे बिल्कुल बेसिक से। हमने एक बड़ा सवाल आज ले लिया है कि किसी के घर में एक बेटा और एक बेटी हो तो बेटे के हिस्से कितने होंगे? कितना बताया था अभी? सन के हिस्से कितना होगा?
Fourteen thousand four hundred
नहीं नहीं, वो तो हो गया उधर, ये तो अब अगला सवाल होगा, क्वेश्चन तो फिनिश हो गया।
बहत्तर में से छब्बीस।
नहीं, नॉट बहत्तर में से छब्बीस, वो तो क्वेश्चन ख़त्म हो गया आपके पास, ये तो क्वेश्चन फाइनलाइज हो गया। यहाँ से क्वेश्चन हमने शुरू किया था, ये अलग क्वेश्चन था।
तेरह बटे छत्तीस।
ओहो सॉरी, वो क्वेश्चन तो फिनिश हो गया, वो क्वेश्चन तो फिनिश हो गया, ये क्वेश्चन तो कंप्लीट हो गया, यहाँ पे एंड हो गया जिसने पूछा था।
दो हिस्सा है। दो हिस्सा है।
And that is the question. Somebody is saying कि भाई मेरे घर में मेरे एक बेटा है और एक बेटी और कोई नहीं बचा है।
okay ओके।
बेटे के कितने हिस्से होने? दो हिस्से होने। बेटी के कितना होने? एक हिस्सा होना है। तो अगर मान लो मरने वाले ने तीन लाख रुपए अगर छोड़े हैं और उसके खानदान में कोई और नहीं बचा है, तो इसके अंदर हमने कितने डिवीजन करने? तीन डिवीजन करने। तीन लाख के दो लाख किसको चले जाएंगे? सन को चले जाएंगे। और एक लाख किसको चला जाएगा? वन लाख डॉटर को चला जाएगा। सिंपल सा है। तो अगले हफ्ते से हम इसी ऑर्डर में जो सवालात दे रखे हैं यहाँ से शुरुआत करेंगे और हर क्लास में हम तकरीबन दस सवाल को सॉल्व करेंगे। ठीक है, किसी का कोई सवाल हो पर्सनल तो पूछ सकते हैं। और जो लोग ये चाहते हैं क्लास में कंटिन्यू रहना है तो ताकि मैं उनको बीच बीच में, पूरे हमारे पास हफ्ता है तो पूरे हफ्ते में कुछ सवालात मैं भेजता रहूँगा और आपके से होमवर्क मैं चाहूँगा कि मैंने जो सवाल भेजा है उस पर आप मेरी किताबों को ढूंढ कर ही आंसर दें। जैसे मैंने पूछ लिया अगर कि शेयर ऑफ हस्बैंड कितना होगा, और ये मेरी कौन सी किताब में लिखा होगा शेयर ऑफ हस्बैंड। अगर मैंने पूछा कि शेयर ऑफ हस्बैंड कितना है जब औलाद मौजूद है, तो यहाँ पे आप इस किताब को फॉलो करके देख कर, ताकि आपको याद हो जाए, यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो मैंने सवाल में अगर पूछा क्विज टाइप में कि शेयर ऑफ आपके पास हस्बैंड कितना है जब मरने वाले की औलाद हो, तो यहाँ से बता सकते हैं आप शेयर ऑफ हस्बैंड कितना है मरने वाले की औलाद हो, तो यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। शेयर ऑफ हस्बैंड कितना होगा अगर मरने वाले की औलाद हो, कितना होगा?
One by six.
One by six कैसे हो गया? शेयर ऑफ हस्बैंड की बात कर रहा हूँ, ये जो मार्क किया है share of husband, share of husband अगर औलाद मौजूद हो कितना है? वाइफ की डेथ होती है तो शौहर का हिस्सा कितना होगा अगर औलाद मौजूद है तो?
One by four.
One by four. तो ये चीज़ यहाँ से इस तरह के क्विज मैं आपको भेजता रहूँगा पूरे हफ्ते, ताकि एक रूटीन रहे। तो जो लोग इंटरेस्टेड हों वो मुझे Nine eight seven one four eight double one five two, इसके ऊपर अपने नाम के साथ में मुझे सलाम लिख कर भेज दीजिए। मैं एक ग्रुप बना दूंगा MUSLIM INHERITANCE के नाम से, और वो MUSLIM INHERITANCE 2023 के नाम से बना देंगे, MUSLIM INHERITANCE 2013, 2023 के नाम से। उसके अंदर हम ग्रुप में आपको ऐड कर लेंगे। जो भी सवालात हैं with respect to the inheritance only, वो आप उसके अंदर अपलोड करेंगे। बाकी एक्स्ट्रा कोई मैसेज नहीं आना चाहिए जो कि आज के डेट में कोई भी फॉरवर्ड करता रहता है, वो अच्छी बात नहीं है होगी। फिर कोई सवाल किसी ने पूछना हो तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज क्लास को एंड करेंगे। और आपके जब वो आ जाएंगे, टेलीफोन नंबर आ जाएंगे, तो हम ये वीडियो रिकॉर्ड हो, हो जाएगी, तो कल इंशाल्लाह आपके ग्रुप के अंदर इसको अपलोड कर दिया जाएगा। और जो जितनी बुक्स मैंने यहाँ दिखाई हैं, सारी बुक्स आपके पास फॉरवर्ड कर दी जाएंगी, ताकि आप इससे फ़ायदा उठा सकें और दूसरों को भी फॉरवर्ड कर सकें। किसी का कोई सवाल तो नहीं है?
मेरा एक सवाल है, एक बड़ा अहम सवाल है कि अगर दादा है, बेटा है, पोता है,
जी, वो आएगा, सीखेंगे आगे जाके। अभी आज जितना पढ़ाया उससे को रिलेटेड बताओ। अभी अभी तीन चार क्लासेस के बाद इस तरह के सवाल पूछना, ताकि आपको खुद निकालना आना चाहिए।
जी,
ठीक है, एक तरीका तो ये सवाल पूछ लिया, आंसर दे दिया गया। एक तरीका ये आप खुद उसको निकालें तो बेटर है। जैसे अभी सवाल आपको दिया गया, उसमें मदर था, फादर था, वाइफ था, सन था और डॉटर था। अब होमवर्क के लिए अगर मैं आपको सवाल दूं कि सब कुछ वैसे ही रखें, अब पूरे हफ्ते के लिए होमवर्क आप नोट कर लीजिए। जिन लोगों ने सवाल नोट किया है, नोट नहीं किया है, तो वीडियो से नोट कर लें इंशाल्लाह। ये जो अभी हमने पीपीटी यहाँ पे लिखी है, इस पीपीटी के अंदर अगर हम इतना सा मॉडिफिकेशन कर लें और एक होमवर्क आपको दे दें कि भाई यहाँ पे जस्ट इमेजिन कर लिए everything is same, instead of wife या हस्बैंड कर लीजिए, ये एक सवाल आपके लिए बन गया। ये पूरा मिलता जुलता सवाल है आपके लिए। ठीक है, अब ये दूसरा पैटर्न का नहीं है, सेम पैटर्न है। तो I hope so कि सारे लोग इसको कर लेंगे और करके मुझे व्हाट्सअप पे आप भेज दीजिए ताकि मैं चेक कर लूँ। रात में मैं बारह बजे तक जागा रहता हूँ, तो मैं आपको इसका रिप्लाई भी कर दूंगा, फजर के बाद भी कर दूंगा, आपने ठीक किया है गलत किया है। तो मदर फादर उसकी जगह पर क्या आ गया, हस्बैंड आ गया। तो हस्बैंड का हिस्सा कितना होगा औलाद की मौजूदगी में, वो आप वहाँ पे देखें। जो तरीका आपको बताया गया ये तरीका सेम पैटर्न फॉलो करें सब, इंशाल्लाह ऑटोमेटिकली सारा सवाल का आंसर निकलता रहेगा। ठीक है, तो ये आज का होमवर्क है। जब तक आप होमवर्क करेंगे नहीं, काम होगा नहीं। ठीक है जी, तो यहाँ पे वाइफ की जगह पे हस्बैंड लिख लीजिए। सवाल पूरा यही है। चालीस हज़ार रुपये हमारे पास बचे हैं। चालीस हज़ार को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है माँ के बीच में, बाप के बीच में, एक बेटा और एक बेटी के मौजूद के बीच में।
यानी मरने वाली वाइफ हो गई और हस्बैंड का हिस्सा मिलेगा, ये ना?
हाँ भाई, अब इतना भी समझाना, आप बड़ शादीशुदा लोग हो भाई, हैं कि यहाँ पे वाइफ मर रही है तभी तो उसको जाएगा। ठीक है, यहाँ पे वाइफ हस्बैंड को काट के यहाँ वाइफ कर दीजिए, यहाँ वाइफ काट के हस्बैंड कर दीजिए, ये क्वेश्चन बन गया। जो जैसे पढ़ाया गया उसी पैटर्न पे फॉलो कीजिए, इंशाल्लाह निकल जाएगा। दिक्कत आती है तो आप मुझे फ़ोन पे बारह बजे तक कॉल कर सकते हैं। ठीक है भाई, आज की क्लास फिनिश करते हैं। मुझे व्हाट्सअप मेरे फ़ोन पे कर दीजिए जिन लोगों को व्हाट्सअप भेजना है। क्लास ऑफ कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।